दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, किसी भर्ती से संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को Online Adda For Study YouTube channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती, इसके अलावा LT GRADE शिक्षक भर्ती, खंड शिक्षा अधिकारी हो या फिर जीआईसी प्रवक्ता के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के साथ। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर कई ऐसी भर्तियां हैं जिनको लेकर अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं। चाहे अगर बात की जाए नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर या फिर बात की जाए LT GRADE शिक्षक भर्ती, जीआईसी प्रवक्ता या खंड शिक्षा अधिकारी को लेकर, इन भर्तियों के लिए अभ्यर्थी सालों साल अपनी जो तैयारियां हैं वो करते रहते हैं। इसी के संबंध में आज इन तमाम भर्तियों को लेकर कई जानकारियां देखने के लिए मिली हैं, जिसमें हम शुरुआत करने वाले हैं सबसे पहली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर। क्योंकि प्राइमरी शिक्षक भर्ती के तहत LT GRADE भी पिछले 2018 के अंदर निकाली गई थी दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों के लिए। उसके बाद आज तक नई भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हुआ। बार बार अधियाचन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को भेजे गए। इसी बीच समकक्ष योग्यता के विवाद के चलते चाहे वो LT GRADE शिक्षक भर्ती हो, जीआईसी प्रवक्ता हो या फिर कोई और भर्तियां, वो सारी की सारी रुक सी गईं। लेकिन इसी बीच अब इसको लेकर बड़ी अपडेट देखने के लिए मिली है LT GRADE खंड शिक्षा अधिकारी जीआईसी प्रवक्ता के बारे में, जिसके संबंध में जानकारी आज के अलग-अलग समाचार पत्रों के माध्यम से भी आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगी। अगर बात की जाए सबसे पहले LT GRADE जीआईसी प्रवक्ता के पदों के बारे में, तो यहाँ पे दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि प्रवक्ता और LT GRADE के तीन दस हज़ार तीन सौ बाईस पद खाली हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग 2018 में LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया था। उसमें भी ढाई हज़ार से अधिक पद खाली रह गए थे। इस समय राजकीय विद्यालयों में सहायक अध्यापक एलटी के स्वीकृत पदों की संख्या 19,300 है, तो वहीं दूसरी तरफ प्रवक्ता की बात की जाए तो 6,365 है। यहाँ पर पदों की अगर बात की जाए खाली होने के बारे में तो 6,365 है। प्रवक्ता के अंदर 3,957 पद खाली हैं। कुल मिलाकर 10,322 राजकीय विद्यालयों के अंदर LT GRADE और प्रवक्ता के पद खाली पड़े हुए हैं। अब ये तो पता है कि पदों की संख्या काफ़ी लंबे समय से खाली है, लेकिन भर्ती को लेकर क्या अपडेट है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगी कि लाखों बेरोजगार सड़कों पर ठोकर खा रहे हैं, अफसर कमेटी कमेटी खेलने में व्यस्त हैं। राजकीय स्कूलों में प्रवक्ता, सहायक अध्यापक भर्ती, इसके अलावा शैक्षिक अर्हता के समकक्ष तक तय करने के लिए 22 नवंबर 2022 को गठित हाई पावर अंतर विभागीय कमेटी 4 महीने के अंदर एक भी बैठक नहीं कर सकी। तब शासन ने पुरानी कमेटी के स्थान पर दूसरी कमेटी गठन कर दी है। यह स्थिति तब है जब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का भर्तियों पर जो है और केवल शैक्षिक अर्हता की समकक्षता तय न हो हो पाने के कारण उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग शिक्षक भर्ती शुरू नहीं कर पा रहा है। माध्यमिक शिक्षा विशेष सचिव एसपी सिंह की ओर से 26 अप्रैल को गठित की गई नई कमेटी उच्च शिक्षा निदेशक ब्रह्मदेव, माध्यमिक शिक्षा निदेशक सचिव उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग। इसके अलावा और भी कई अधिकारियों के नाम यहाँ पे लिखे हुए हैं, उन सभी को यहाँ पे सदस्य बनाया गया है। अपर निदेशक राजकीय के के गुप्ता को सदस्य की सचिव की जिम्मेदारी दी गई है। ऐसे में अगर बात की जाए, विशेष सचिव ने यहाँ पे नई कमेटी से पंद्रह दिनों के अंदर स्नातकोत्तर, स्नातक, शिक्षा शास्त्र की उपाधि मतलब शैक्षिक योग्यता को स्पष्ट करने को लेकर जो निर्देश हैं वो दिए हैं। साथ ही ये कहा गया है कि पंद्रह कार्य दिवसियों के अंदर अपनी जो रिपोर्ट है वो दे दी जाए। अब ऐसे में LT GRADE शिक्षक भर्ती विज्ञापन के लिए, जीआईसी प्रवक्ता के लिए या फिर कोई भी ऐसी भर्ती जिसके अंदर समकक्ष योग्यता का विवाद है, इसके लिए नई कमेटी का गठन कर दिया गया है, जिसको 26 अप्रैल को यहाँ से मंजूरी दी गई है। 26 अप्रैल से आज चार या पाँच दिन और हो चुके हैं, तो उम्मीद है कि 15 मई तक इसको लेकर अपनी जो रिपोर्ट है वो दे दी जाएगी। फिलहाल शासन के माध्यम से पंद्रह तारीख तक समकक्ष योग्यता स्पष्ट करने को लेकर कमेटी से रिपोर्ट मांगी गई है। देखना ये होगा कि इस कमेटी के माध्यम से अगर रिपोर्ट मिल जाती है तो शिक्षक भर्तियों को लेकर बीएड और करने वाले अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी होगी, क्योंकि लगातार इन तीनों भर्तियों को लेकर अभ्यर्थी इंतजार कर रहे थे, लेकिन समकक्ष योग्यता एक विवाद है जिसके चलते दो सालों से भर्ती लटकी हुई है। अब पंद्रह मई तक का इंतजार आपको करना पड़ेगा। जैसी कोई अपडेट निकलेगी रियल ऑथेंटिक आपको इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। चलिए बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती विज्ञापन के लिए। जैसा कि आप जानते हैं कि लगातार नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती विज्ञापन के लिए अभ्यर्थी लखनऊ के इको गार्डन में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ एक लाख छब्बीस हजार खाली पदों को लेकर जानकारी सरकार ने पीएबी की हुई बैठक के अंदर दी थी कि प्रदेश के अंदर इतनी बड़ी संख्या में टीचर्स के पद खाली हैं। अब इन सभी पदों को लेकर शिक्षक भर्ती के संबंध में सरकार के सामने अभ्यर्थियों के माध्यम से समय समय पर मांग रखी जाती है। जैसा कि आपको देखने के लिए मिलेगा कि विद्यालय में टीचर्स के खाली पदों को भरने की मांग को लेकर मुख्यमंत्री से प्रदेश के परिषदीय विद्यालयों में एक लाख छब्बीस हजार रिक्त पद भरने के लिए तत्काल चयन प्रक्रिया शुरू करने की मांग की गई है, जिसके संबंध में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र भेजकर ये मांग उठाई गई है। नीचे लिखा हुआ है कि यहाँ पे सीएम योगी को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि देश भर में सरकारी स्कूलों के तकरीबन 10 लाख से ज़्यादा जो पद हैं वो खाली हैं। ऐसे में अगर बात की जाए, संसद की स्थायी समिति ने तत्काल इनको भरने को लेकर सिफारिश भी की है। केंद्र सरकार के द्वारा राज्य सरकारों को स्कूलों के सभी खाली पदों को समयबद्ध तरीके से भरने को लेकर निर्देश दिया गया है। इसीलिए उत्तर प्रदेश सरकार के माध्यम से तत्काल परिषदीय विद्यालयों में एक लाख छब्बीस हज़ार जो टीचर्स के पद खाली हैं, इनको भरने के लिए चयन प्रक्रिया शुरू की जाए, जिसके संबंध में लगातार अभ्यर्थियों के माध्यम से समय समय पर मांग कर कर सरकार के सामने अपनी मांग रखी जाती है। प्रदेश के अंदर इस बात में कोई दो राय नहीं है कि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर बड़ी संख्या में टीचर्स के पद खाली पड़े हुए हैं और पिछले पाँच सालों से नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन भी जारी नहीं हुआ, जिससे कि ये पदों की संख्या लगातार बढ़ रही है। इन्हीं तमाम मांगों को लेकर अभ्यर्थियों के माध्यम से सीएम से लेकर मुख्यमंत्री, इसके अलावा अगर बात की जाए राज्यपाल तक अपनी मांग भेजते रहते हैं और नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर कई अलग अलग छात्र संगठनों के माध्यम से मांग रखी जा रही है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है प्रिंसिपल, इसके अलावा सी टेट को लेकर। हाईकोर्ट के माध्यम से प्रिंसिपल भर्ती परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। असल में ये जो आपको भर्ती देखने के लिए मिली थी वो इलाहाबाद हाईकोर्ट के माध्यम से लखनऊ पीठ ने राज्य होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज में प्रिंसिपल के दो पदों की भर्ती को लेकर हाईकोर्ट के माध्यम से रद्द कर दिया गया है। दस साल पहले दो भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ था, दस साल बाद भी दो पदों की भर्ती पूरी नहीं हो सकी और भर्ती को रद्द करना पड़ा, क्योंकि यहाँ पे चयन प्रक्रिया दूषित पाई गई है। चलिए बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है सी टेट को लेकर। अगर उत्तर प्रदेश के अभ्यर्थी सी टेट देना चाहते हैं तो आपको फॉर्म जल्दी से जल्दी भरना पड़ेगा। अगर आपने फॉर्म भरने में देरी की तो हो सकता है कि आपको परीक्षा देने बिहार, दिल्ली या अलग-अलग राज्यों के अंदर जाना पड़े। असल में सी टेट के अंदर एक नई प्रणाली लागू की गई है, जो पहले फॉर्म भरेगा उसका परीक्षा का सेंटर आसपास के उसके इलाके के अंदर होगा और जितना देर से जो फॉर्म भरेगा उसको उतना दूर जाना पड़ेगा। फिलहाल अगर आप चाहते हैं कि यूपी में सी टेट देना है तो आपको फॉर्म अभी भरना पड़ेगा, नहीं तो यूपी के छात्रों को जाना पड़ेगा बिहार। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.